marvel के सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट सुपर हीरो hulk और अगर thor की fight हो जाए तो कौन जीतेगा? स्ट्रेंथ की बात करें तो hulk की स्ट्रेंथ बढ़ती जाती है जैसे जैसे वो गुस्सा होता जाएगा। thor को किसी भी तरह की कोई भी गुस्से की जरूरत नहीं होती, वो हमेशा अपनी फुल पोटेंशियल में और फुल स्ट्रेंथ में रहता है। hulk के अंदर भी बहुत ज्यादा स्ट्रेंथ है, लेकिन thor की जितनी तो नहीं है, इसलिए thor यहाँ पे विन करता है। फिजिकल ड्यूरेबिलिटी की बात करें तो यहाँ पे hulk बाजी मार जाता है। काफी ज्यादा बड़ी बॉडी होने की वजह से वो बहुत ज्यादा अच्छी खासी मार झेल सकता है, जबकि thor बहुत ज्यादा जल्दी डैमेज हो सकता है। हीलिंग फैक्टर दोनों के अंदर ही बहुत ज्यादा शानदार है, लेकिन यहाँ पे hulk को एक एडवांटेज मिलता है। अगर hulk का कोई भी बॉडी पार्ट कट जाए फिर डैमेज हो जाता है तो वापस उसको रीग्रोथ कर सकता है, रीजनरेट कर सकता है, जबकि thor सिर्फ और सिर्फ हील हो सकता है, वो अपनी बॉडी पार्ट्स को रीजनरेट नहीं कर सकता। जैसे हेला ने उसकी आंख फोड़ दी और वो वापस नहीं आई। hulk का हीलिंग फैक्टर बहुत ज्यादा अच्छा है thor से। लेकिन अगर हम बात करें कि दोनों में अगर fight हो तो कौन जीतेगा, तो ऑब्वियसली thor जीतेगा, क्योंकि thor के पास और भी बहुत ज्यादा एडवांटेज है, लाइक स्टॉर्म ब्रेकर और जो म्योनिर है उसकी पावर्स को नेक्स्ट लेवल तो लेके जाते ही हैं, साथ में वो 1500 साल पुराना एक थंडर पावर गॉड है।